Hello friends, Ram Ram ji. Creative family में आपका हृदय पूर्वक स्वागत है। और ये सुबह का सूट है। सुबह हम लोग नाश्ते में ब्रेड ब्रेड सैंड, ब्रेड का सैंडविच बना रहे हैं। ये चोखा पहले से हम बना के थे, रात में कुछ बनाए थे तो वही बच गया था, तो उसको हम आलू टिक्की बना रहे हैं। रात का बाकी बचा हुआ था तो इसको बना करके हम तैयार कर लिए हैं। और सलाद के लिए जो घर में था वही हम लिए हैं, जिसमें प्याज है, चुकंदर है और मूली और टमाटर लिए हैं। सलाद काट करके ले लिए हैं। उसके बाद क्या बोलते हैं, चीज़ भी दिए हैं ब्रेड के साथ बीच में डालने के लिए। और ये भी पहले से बना के हम लोग रखे थे और डोसा बनाए थे तो थोड़ा सा उसमें से रख दिए थे। और हम ब्रेड पर ब्रेड पर सब्जी वही सलाद ऐड कर रहे हूँ। आज का तो सुबह का यही नाश्ता हुआ। कि लोग को ऐसे सैंडविच पसंद आता है, इसलिए सैंडविच ही बनाई हूँ। देख, अभी तो मेरा काम ख़त्म नहीं हुआ है, फिर भी देख रहे हैं, धीरे धीरे सब कुछ हो जाएगा तो कर लेंगे। इन लोग को भूख लग गया तो बना करके पहले दे देते हैं। इनके लिए चाय भी बनाना है, तब तक इधर पहले हम सेक करके ब्रेड को ले रहे हैं। आप लोग कैसे बनाते हैं वो भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि हम अपना शेयर कर रहे हैं, आपका हो सकता है अलग तरीका होगा, तो हमें भी कुछ आइडिया मिल जाएगा आपको बनाने के लिए। और गैस पे तवा चढ़ा दी हूँ, तवे में पर तेल थोड़ा सा डाले हूँ, जिसमें कि हम कुछ भी नहीं, ये पूरा तरह से ऑयल फ्री।
उलट करके सेक लेते हैं दोनों तरफ़ से। और इधर हम इंडक्शन पर चाय भी रख दिए थे। पर मेरा इंडक्शन है जो बहुत ख़राब हो चुका है पहले से तो बहुत कम जितना देर चलता है, पानी उबल जाता है इसलिए थोड़ा उबाल ली हूँ, उसके बाद हम गैस पर चढ़ा करके पका लेंगे चाय को, क्योंकि उस पर थोड़ा ही देर रहता है, ऐसे पानी गर्म हो जाता है, इसलिए उसको यूज़ कर रहे हैं धीरे धीरे करके। ये देखिए मेरा चाय भी होने वाला है। आज का यही नाश्ता था और पूरा दिन क्या की हूँ वो भी मैं आपसे शेयर कर करूँगी। ये देखिए मेरा सैंडविच तैयार हो गया है। सैंडविच और चाय मैं उनको दे देती हूँ पहले, उसके बाद बच्चे लोग को भी दूँगी। अभी बच्चा लोग पढ़ाई कर रही है क्योंकि सुबह का समय है तो थोड़ा पढ़ने के लिए बैठा दी हूँ। उनको नाश्ता देने के बाद हम पहले वो आलू में बीज निकल जाता है तो उसको हम निकाल करके और खेत के लिए रख रहे हैं। और खेत में ही डालेंगे, आज डाल देंगे तो ऐसे, वैसे भी बर्बाद हो जाता है तो खेत है थोड़ा सा तो उसमें हम डाल देंगे, देखेंगे होगा तो होगा, नहीं होगा तो। और ये खेत में अब पूरा लंबा लम, लंबा लंबा ये चीर लिए हैं खुद खुरपी से खुदाई करके, उसके बाद वही बीच में रख देना है और कुछ भी नहीं किए हैं उसमें, बस कटा हुआ था तो उसको रख करके बीच से खोद करके बीच में मिट्टी हटा करके उसी में रख दिए हैं। और रखने के बाद बस उसमें मिट्टी डाल देंगे। वो सुबह में पानी आएगा तो उसमें पाइप लगा के छोड़ देंगे। देखते हैं कैसे क्या होता है। अब पाँच से छः दिन में लगभग ये आ जाएगा, क्योंकि ये आया हुआ है, इसका बीज अंकुरित हो गया है तो अच्छा आ जाता है। ये मेरा अपराजिता है और ये मनी प्लांट, इसको बाल ये बाहर में रस्सी से टंगा के हम नहा धो करके आ गए हैं। हम कपड़ा बहुत था धुलने के लिए, इसलिए नहा धो करके आ गए हैं। उसके बाद नाश्ता वास्ता किए हैं। मेरा पूजा पाठ भी हो गया है। उसके बाद हम खाने खाने के लिए गैस पे दाल चावल चढ़ा के हैं। देखते हैं बच्चे लोग क्या कर रही है। ये लोग पढ़ रही है। तो दोपहर का समय है तो संतरा रखा हुआ था तो इसको दे रही हूँ, थोड़ा खा लेगी। उसके बाद अपना खाना बनेगा तो वो लोग खाएगी। वही पूछ रहे हैं तो वही तो ये लीजिए मेरा खाना तैयार हो गया है। खाने में बस वही दोपहर का भोजन, ये चावल, दाल, सब्जी, यही सब है। पापड़ भी भून के लिए हैं, सॉरी भून के नहीं, तल के लिए हैं, क्योंकि किसी को पसंद आता है, किसी को नहीं भुना हुआ, इसलिए हमको तो अच्छा लगता है भुना हुआ है। तवे पर भून लेते हैं या फिर गैस पर सीधा सेक लेते हैं, लेकिन ये लोग को तो आज का खाना यही है। अब उसके बाद हम शाम तक कोई सूट नहीं किए थे, इसलिए आज का ब्लॉग यहीं तक का था। अगले ब्लॉग में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, किसी भी वजह से अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो।